चार 32, चार 33, चार 34, चार 35, चार 36, चार 37, चार 38, चार 49, चार 40, चार 48, वेरी गुड, चार 43, चार 44, चार 45, चार 46, चार 47, चार 48, चार 49, चार 50, चार इक्यामन जहें दोस्तों स्वागत है आपका हमारी कानपूर डिफेंस फिजकाल लेकेटी पे जैसा आप सभी जानते हो कि हम हर मंडे को 16 मीटर की आपको टाइमिंग दिखाते हैं आज मंडे का दिन है और पूरी 16 मीटर की टाइमिंग होने जा रही है तो वीडियो पर लाश्ट टक बने रहेगा पूरी टाइमिंग को देखेगा कि बच्चे कितने में फिनिस कर रहे हैं नया बैच का अडिमिशन चालू हो चुका है जैसा हमने बताया था कि नया बैच है लेकिन फिर भी हम आपको चाहें 10 बच्चा हो चाहें 15 बच्चा हो लेकिन हम टाइमिंग आपको जरूर दिखाते हैं सभी बच्चो का टेस्ट अब देखरो यह पूरा बैच बैठा हुआ है ज्यादा तरिसमें सब नय बच्चे आपको मिलेंगे पुराने 24 होंगे जो बच्चो पूरी 16 बच्चे टाइमिंग दाओगे ना इस इतने बच्चे नय हो जो 24-10 दिन हुआ है आज उठाओ जो 24-10 दिन वाले तो साफी हो मतलब है पुरा दौड होगे उठाओ तो नहीं सबस्के आप देख रहे हैं 16 मिटर रेस का ये पहला चकरारा मुझ्चो का बहुत ही जजब की टाइमिंग देखने तो मिल लए है और तेज बच्चे सबाश सबस्स आज यही थमनेल बने आप देख रहे हैं, शोला सो मीटर रेस का पहला चकर चालू हो चुका है, बहुत बेतरीन मेटा, सबाश, हल्की उन्वनी ठंड है, पहले क्या होता था कि हम लोग लेते थे साम को टाइमिंग, लेकिन अब हो गई ठंड है, सब खतम, लेकिन अब होगी टाइमिंग जो भी होगी, गुट बिटा गुट, सबाश, शोला सो मीटर रेस का पहला चकर, पहला चकर फिनिस होने के कगार पर पहुँच चुका है, जल्दे रोशीत रहे, बहुत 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 बहु पीछे मत दे कांगे बस चलता रहे इसी तरह बहुत ही बैसरे इन टाइमिंग आएगी जैस आप सभी जानते हो कि हर मंडे को 16 मिटर की टाइमिंग का टेस्ट लिया जाता है इस एकडमी पे चाहे बच्चा नया हो या पुराना हो सभी का टेस्ट होता है आप देख रहे हैं इस बच्चे को करीब 10 मिटर के लिए दे दी है इस बच्चे ने आज पूरी टाइमिंग आपको देखने को मिलेगी 1600 मिटर आखिर कितनी देर में फिनिस हो रहा है साबाद बेटा साबाद बहुत ही बैतरीन कदम है तेरा गुड़ और दूसरा चेकर फिनिस होने वाला कुछी देर में परेशान नहों मैं दूसरे चेकर जिबी टाइमिंग आपको बताऊंगा बेरी गुड़ बेटा चलते रहो इसी तरे माद दो चेकर का खेल दो साथारा दूसरा चेकर फिनिस और बड़ा रेश का तीसरा चेकर इसके बाद होगा मातर एक आखरी चकर जो कि होगा फाइनल लेला है आखिर कौन आया कि ते मिनिट पे चलते रहो बच्चा चलते रहो इसी तरे रेश का तीसरा चकर है अगर आप भी कर रहे हैं सोला सो मीटर धावक बनने की तयारी तो आप जरूर देख सकते हैं एक बार इस वीडियो को क्योंकि यहां होती है हर मंटे को आपके टाइमिंग का टेस्ट जिससे आता है आपके अंदर जुनूर हर आप लगातार अगर महीनों तयारी करते रहें और आपका टेस्ट न लिया जाए तो आपको कोई मज़ा नहीं आएगा लिकनि यहां चाहे बच्चा नया हो या पुराना हो सभी का हम लेते हैं पूरा टेस्ट आज आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छी टाइमिंग इस बच्चे की आती हुई आज पूरा दिखाएंगे कि लाज शक्र लाज शक्र बेटा पूरा बढ़ागे चलना एकदम लंबे लंबे कदम बिलकुल खीज देना कोई नहीं है चलता है रहे तू साबाश चलता है रहे और ये तीसरा चकर फिनिच चोथा चकर इस्टार्ट साबाश आखरी चकर है विलकुल इसी तरह चलना लंबे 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 पैरों से कदम एक भी रुखने नहीं चाहिए साबाश बेरी गुड बच्चा रेज का आखरी चकर रेज का आखरी चकर है बिलकुल खीच के बेहतरी इन टाइमिंग के साथ साबाश चलते रोशी तरह साबाश बेचे साबाश आगरी चकर टाइमिंग काउंट होना शुरू होने वाली है साबास चार सैथालीस चार अठालीस चार उम्चास चार पचास चार इक्यामन चार बामन चार त्रेपन चार चौवन चार पचपन चार चपन चार सतामन चार अठामन चार उनसट पाँच पाँच एक पाँच दो पाँच तीन पाँच चार, पाँच पाँच, पाँच छे, पाँच साथ, पाँच आठ, पाँच नो, पाँच दस, पाँच ग्यारा, पाँच बारा, पाँच तेरा, पाँच चोदा, पाँच पंदरा, पाँच सोला, पाँच सत्रा, पाँच अठारा, पाँच उनाइस, पाँच वीस, प पाच बाच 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 बा झाल झाल